दोस्तों, Bigg Boss के घर के अंदर हमेशा से ही प्लानिंग और प्लॉटिंग चलती आई है। अब Bigg Boss के घर के अंदर आज के एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि नया कैप्टन बनेगा, कोई उम्मीदवार सामने आएंगे, तो उसी को लेकर जो राहुल Bigg Boss के घर के अंदर है उनके पास एक अधिकार होगा कि उनके पास एक माला होगी सोने की, और वो माला जिसको देंगे वो कैप्टनसी के हकदार के लिए नॉमिनेट हो जाएगा, यानी कि वो एक कंटेस्टेंट बन जाएगा। तो यहाँ पे जो है, जो राहुल महाजन है उनको सभी लोग पटाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे एक अलग टीम बन चुकी है इजाज की और मनु पंजाबी की, और दूसरी टीम बन चुकी है विकास गुप्ता और जैस्मीन और अभिनव शुक्ला की। यहाँ पे अभिनव शुक्ला कहते हैं कि अगर उनके पास एक बार भी माला चला गया दूसरी टीम के पास तो वो आपस में ही देते फिरेंगे। इजाज खान मनु पंजाबी को देगा, मनु पंजाबी इजाज खान को देगा। तो यहाँ पे जो है अपने अभिनव शुक्ला एक बहुत ही तगड़ा दिमाग लगाते हुए दिखते हैं और वो राहुल को कहते हैं कि यार अगर आप इजाज खान को कैप्टन बना दिए तो इजाज खान घर में बहुत ज़्यादा काम करता है और अगर वो कैप्टन बन गया तो सारा का सारा काम आपको करना पड़ जाएगा, तो आप सोच समझ लीजिए। वहीं पे दूसरे साइड इजाज खान, अर्शी खान और मनु पंजाबी का भी प्लानिंग और प्लॉटिंग चलती रहती है और यहाँ पे साफ-साफ इजाज खान जो है वो कहते हैं कि कैप्टन हम ही में से कोई दो बनने चाहिए, या फिर मैं बनूं या फिर जो मनु पंजाबी है वो बने। तो यहाँ पे वो राहुल को एक डील देते हैं और डील में कहते हैं इजाज खान कि अगर हम दोनों में से कोई भी कैप्टन बनता है तो राहुल आपको हम नॉमिनेशन से बचाएंगे, आपको सेव करेंगे, आप टेंशन मत लीजिए, हम लोग आपके साथ हैं। अब यहाँ पे जो है अभिनव शुक्ला और बाकी जो उनकी जो टीम है उनको दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। फिर अभिनव शुक्ला यहाँ पे राहुल को साफ-साफ कह देते हैं कि इजाज खान कोई भी बात बोलता है तो उस पर भरोसा बिल्कुल भी मत करिए, अगर इजाज खान कह रहा है कि आपको सेव करेगा तो वो भरोसा करने लायक नहीं है। तो यही सारी जो चीज़ें हैं दोस्तों आज के एपिसोड में आपको देखने को मिलने वाली है Bigg Boss के घर के अंदर। तो आपका क्या है कहना कमेंट में लिख के बताएं। सब्सक्राइब करें Bollywood Bazaar ताकि आपको हर अपडेट मिले सबसे पहले। धन्यवाद।